अगर इस तरीक्य कोलम आ जाएं जिस तरीक्य के यहां पे हैं डबल रिंग वाले तो दो रिंग किस परकार से असानी से जो है वो कॉलम के नदर डालें तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो वीडियो को पूरा जरूर देखना अंतर तक तो एक कॉलम जो फोटो में आप देख रहे हैं यह डबल रिंग का कॉलम में जिसमें दो रिंग डले हुए हैं और कॉलम को जो है इस परकार से बांदा जाता है जिसमें कि जो बाहर वाले चार सरी हैं उनको बड़ा रिंग कवर करता है जो अंदर वाले चार सरी है उनको अंदर वाला जो छोटा लगने के चांसस ज़ादा रहते हैं तो इस का जो बहुत ही आसान तरिक्का है वो हम आपको दिखा रहे हैं जिससे आपको कॉलम बांधने में बहुत आसान नहीं हो जाएगी और चोड लगने का जो कत्रा है वो भी नहीं रहेगा तो आपको करना का है आपको इस तरिक्के से बाहर वाड़े जो है चार सरीए सिंगल रिंग के साथ आपको बांद लेने हैं और बांद लेने के बाद उसमें जो ये रिंग डालने हैं ये रिंग डालने के लिए हमें क्या करना है तो हमें जो हमारे चार सरीए बंदे हुए हैं उनके उपर रिंगों के उपर इस तरिके से दो सरी तो उसमें इस परकार से जो हमें रिंग डाल लेने हैं जो हम दो सरी उपर रखे हैं उनमें रिंग डाल लेने हैं रिंग डालने के बाद इसमें हमें जो नीचे वाले सरी जो हमें इसमें बीम में अलग से एक्स्ट्रा सरी जो डालने हैं चार सरी जो छोटे रिंग के तो वो सरीय हम इसमें डाल लेंगे तो सरीय डालने के बाद हमें क्या करना है तो जो हमारे उपर हमने एक्स्ट्रा सरीय रखे थे उनको हमें इसमें से निकाल देना है कुछ इस परकार से जिस परकार से यहां बेन निकाल ले जा रहे हैं तो जैसे ही हम वो सरीय निकाल लेंग जैसे यहाँ पर यह सरीया निकालने के बाद सभी रिंगों के साथ में रिंग जो है वो आ गए है और उसके बाद हमें उठा करके इनको रिंगों को और फिर बांद देना है तो यह सबसे आसान तरीका है जब डबल रिंग का कॉलम हमारे पास आए तो उसमें दूसरा रिंग जो डालने कहा तरीका है वो यह तरीका है इस तरीके से बिल्कुल आसानी से बिना हाथों पर चोट लगे यह रिंग डाल सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अब यह हो गया असानी से हमारा डब